आप देख रहे हैं तोडेज रितिक और अभी शेख बच्चन के बीच हुआ पंगा हिल गया पूरा बॉलिवूट आपको बता दे कि बॉलिवूट को अपनी आक्टिंग से लोहा मनवाले वाले वितिक रोकॉशन ने कई सारी सुपर हिट फिल्म में दी वैसे तो आप सबी लोगों को मालूम है कि रितिक ने अपने कद्यर की शिरुआ सन 2000 में फिल्म कहो ना प्यार से की थी कोई मिल गया क्रिश धूम 2 वर सुपर 30 काबल उनकी ब्लॉकबस्टर फिल्म में रही रितिक रोशन का टकराव मर्शूर आक्टर अभिशेक बच्चन से हुआ था जैसे कि आपको बता दे कि फिल्म रिफ्यूजी फिल्म से शुरुआत करने वाले अभिशेक बच्चन का पहली फिल्म फ्लॉप साबित हो गई थी लेकिन 2004 में फिल्म धूम और यूवा के प्रदर्शन ने बॉलिवूड में अभिशेक को एक अलग जगा दी लेकिन आज हम आपको बता दे कि कैसे रितिक और अभिशेक के बीश तक्राव हुआ था आपको जानकारी के लिए बता दे कि फिल्म डिरेक्टर राकेश रोशन रितिक रोशन के पिता है फिल्म कहो ना प्यारे की शुटिंग के दौरान दिरेक्टर राकेश रोशन एक ऐसा चहरा डुन रहे थे जो बड़े खानदान से तालुक रखता हूँ आपको बता दे कि करीना कपूर के पिता रंधीर कपूर और राकेश रोशन पूराने दोस्त है इसमें वह राकेश रोशन ने ये सूच था क्यों न करीना कपूर को इसके आछ रखिश रॉषन ने बुलावा भेश रंधीर कपूर को लाने के लिए कि लिए कहा जिसमें रितिक रोशन का डांस देख करीना उनके सामने फीकी लगने लगी। इस बात का हैसास करीना की मॉम और करीना दोनों को हो गया। ऐसे में बबीता ने राकेश रोशन से ये का कि वे पहले गाना नहीं कोई डायलॉग सीन शूट कर ले। करीना कमफटेवल नहीं हो पा रही है। लेकिन राकेश ने अपनी परेशानी बताई कि उन्होंने इतना महंगा सेट लगाया है सिर्फ गाने के लिए। और अब वो इसे हटाएंगे तो उन्हें काफी नुकसान भी होगा और समय भी बरबाद होगा। उस दिन करीना जब वापस घर गई तो दुबारा सेट पर नहीं लोटी। अब इदर अमिताब बच्चन भी अपने बेटे अभिशेग बच्चन को लॉंच करने की तैयारी कर रहे थे। अब शेग जेपी दत्ता की फिल्म रिफ्यूजी कर रहे थे। ऐसे में उन्हें पता चला कि करीना कहो ना प्यार में कर जो फिल्म है वो नहीं कर रही है। इसके बाद जेपी दत्ता ने रंदीर कपूर से संपर किया और करीना को लेकर पूछा क्या वे रिफ्यूजी में क है दूसरी में अभिशेग बच्चन ऐसे में कडチो को कहने पर फैसला किया और वैं अभीक के साथ फिल्म रिफ्यूजी के लिए तायार हो गई इस तरह किसले कि अभिषेग के सामने अभिषेग कि इस मामले में जीत गए तो देखते हैं कि यह सब तो होता रहता है फिल्मों में लेकिन इस पर आपकी क्या राय है आपका क्या रियाक्शन आप प्लीज कॉमें सेक्शन में जरूर लिखें थैंक यू सो मच की वाचिंग टुडेइस फॉर मोर नियूज